लोकसभा चुनाव से पहले तृणमूल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के ऐलान के बाद सियासी गलियारों में हलचल मच गई है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कांग्रेस को बड़ा झटका देते हुए राज्य की सभी सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। तो वहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी ने भी कांग्रेस का दामन छोड़ दिया है। पंजाब की सभी 13 सीटों पर आम आदमी पार्टी अकेले लोकसभा चुनाव लड़ेंगी। ममता बनर्जी ने कहा है कि कांग्रेस के साथ मेरी कोई चर्चा नहीं हुई है। मैंने हमेशा कहा है कि बंगाल में हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि देश में क्या किया जाएगा, लेकिन हम एक धर्मनिरपेक्ष पार्टी हैं और बंगाल में हैं। हम अकेले ही भाजपा को हरा देंगे। मैं इंडिया गठबंधन का हिस्सा हूं। राहुल गांधी की न्याय यात्रा हमारे राज्य से गुजर रही है, लेकिन हमें इसके बारे में सूचित नहीं किया गया। ममता बनर्जी के इस फैसले पर कांग्रेस नेता जयराम रमेश की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। उन्होंने कहा है कि ममता बनर्जी के बिना हम गठबंधन की कल्पना भी नहीं कर सकते।
ममता जी का पूरा बयान नहीं पढ़ा है। ममता जी का पूरा बयान है, हम बीजेपी को हराना चाहते हैं, हम बीजेपी को हराने के लिए कोई कदम पीछे नहीं लेंगे। उसी भावना के साथ हम पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर रहे हैं। जब हम लंबा सफर कर रहे हैं, एक लंबा सफर है, रास्ते में कभी कभी स्पीड ब्रेकर आ जाते हैं, कभी कभी लाल बत्ती आ जाती है। इसका माने नहीं है कि हम सफर से हम पीछे हट जाए, चलता रहता है। स्पीड ब्रेकर को हम पार करते हैं, लाल बत्ती हरी बत्ती बन जाती है।
उधर पंजाब में भी आम आदमी पार्टी ने लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने का फैसला कर लिया है। आप अपने इस फैसले को विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया की मीटिंग में भी रखी। पंजाब सीएम भगवंत मान पहले ही 13-0 से जीतने की बात कह चुके हैं। वे लगातार अलग चुनाव लड़ने की पैरवी कर रहे हैं। आज एक बार फिर उन्होंने इस बात को दोहराया है।
देश में पंजाब बनेगा हीरो। 2024 में लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के पक्ष में 13-0। देखो, ये तो उनका काम है, ये ममता बनर्जी नहीं, कोई बात नहीं, वो हो सकता है कोई उनके साथ बातचीत चल रही हो उस लेवल पे, लेकिन पंजाब में हम ऐसा नहीं करने वाले। पंजाब में कांग्रेस से हमारा कोई।
उधर इंडिया गठबंधन को एकजुट करने में लीड रोल निभाने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तेवर भी कांग्रेस के लिए परेशानी का सबब बन सकते हैं। नीतीश कुमार और लालू यादव के बीच बिगड़ती केमिस्ट्री और पाला बदल फिर से उनकी एनडीए में जाने की अटकलें जोरों पर है। लोकसभा सीटों के लिहाज से सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में भी अखिलेश यादव ने सीट शेयरिंग को लेकर अपने पत्ते नहीं खोले हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि टीएमसी और आपके कदम से क्या नीतीश और अखिलेश जैसे नेताओं के लिए भी अकेले चलने की राह खोल दी है।